प्यारे बच्चों, इंडिया में MBBS, BDS, एडमिसन के लिए दो ही काउंसलिंग अथोटी हैं, सबसे पहले NCC, जिसमें 15% ओल इंडिया कोटा के लिए, DIMD University के लिए, ESIC के लिए, और Central University के एडमिसन के लिए काउंसलिंग करवाई जाती है, दूसरी काउंसलिंग अथोटी है, स्टेट काउंसलिंग अथोटी, जिसमें 85% स्टेट कोटा के लिए काउंसलिंग करवा कर एडमिसन दिया जाता है, इसके अलावा, Central Pool कोटा की काउंसलिंग भी concerned मिनिस्ट्री दौरा करवाई जाती है, लेकिन जो Manly Counseling Authority हैं, वो दोई हैं, MCC और State Counseling Authority, अभी कुछ दिन पहले, NMC ने एक ड्राप्ट तयार किया था, जिसमें ये कहा गया था कि एक कोमर काउंसलिंग हो, एक ही प्लेट फर्म पर ये दोनु काउंसलिंग हो, 15% ओल इंडिया कोटा के लिए, और 85% स्टेट कोटा के लिए, तो ये गाइडलाइन तयार की है, NMC ने और इस ड्राप्ट को पब्लिक भी किया है, यानि ये जो ड्राप्ट है, पब्लिक के कोमेंट्स के लिए इसको पब्लिक किया है, और स्टेट काउंसलिंग अथोटी से भी उनकी राय मांगी है, कि क्या ये सही है, तो किसी-किसी स्टेट ने इसको सही ठहराया है, और किसी- यह NMC का वही ड्राफ्ट है जिसमें पब्लिक दवारा कॉमेंट्स मांगे गए थे और कॉमन काउंसलिंग के बारे में कहा गया है अब हम देख लेते हैं कि यह अगर कॉमन काउंसलिंग होती है तो इस्टुडेंट को क्या फाइदा होगा क्या इससे नुकसान भी हो सकता है य एक ऐसी काउंसलिंग हो जो एकी प्लेटफर्म पर हो यानि 15% और 85% स्टेट कोटा की काउंसलिंग एकी प्लेटफर्म पर हो मैं ये काफी दिनों से सोचता आ रहा था लेकिन ये अभी होने की पहल हो रही है तो मैं इससे बहुत खुश हूँ क्यों खुश हूँ इसका मैं आपको region बताऊंगा क्या-क्या फायदे होंगे students को इस से क्या-क्या नुकसान होते हैं अलग-अलग counseling से तो अगर ये लागू होता है तो student के लिए ये बहुत ही एक कुसी की बात है एक good news है क्यों good news है इसके बारे में हम सर्चा करेंगे आगे सबसे पहले तो states counseling जो होती है वो अलग-अलग eligibility criteria में होती है अलग-अलग domiciles rule होते हैं तो students को डरने की आउश्यक्ता नहीं है मैं आपको यहाँ एक procedure बता देता हूँ common counseling का कि इस प्रकार से ये हो सकती है क्योंकि इसमें 15% all India quota की जो counseling होगी उससे उस पर कोई effect नहीं पड़ेगा कोई नुकसान नहीं होगा इस counseling से और जो 85% state quota की counseling state करवाता है अगर ये common counseling हो तो state की counseling में state के student को भी कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि इसमें जो eligibility criteria है वो present में हर एक state के लिए अलग-अलग है तो यहाँ अलग-अलग लागू होगा domicile criteria है वो भी यहाँ state-wise लागू हो जाएगा example के तोर पर मैं आपको बता देता हूँ DU University का और जिपमर का DU University की जो counseling होती है 85% state quota के लिए वो counseling भी MCC करवाता है इसके अलवा जो जिपमर का internal quota का counseling होता है वो भी MCC करवाता है दोनु की eligibility criteria अलग-अलग हैं वो दोनु अलग-अलग ही follow हो रहे हैं तो जब state की counseling होगी एक common counseling में 85% seat के लिए तो किसी भी state के candidate को कोई नुकसान नहीं होगा कोई नुकसान इसलिए नहीं होगा कि यहाँ जो eligibility criteria है वो different state का statewide लागू किया जाएगा जैसे की du university और जिपमर internal seat के लिए लागू होता है तो इसमें किसी भी student को कोई नुकसान नहीं होगा जैसे मैं आपको बताऊं कि इसमें नुकसान क्यों नहीं होगा इसका मैं आपको example बताता हूँ जैसे कुछ state से जिनकी कटोव काफी ज्यादा हाई जाती है जैसे राजस्तान, बिहार, केरला, हर्याना, यूपी इनकी कटोव काफी ज्यादा जाती है लेकिन कुछ state ऐसे जिनकी कटोव कम जाती है जैसे कि मारास्टरा, गुजरात, MP तो इस प्रकार से इन स्टेट की कटोग कम जाती है लेकिन जो 85% के लिए Common Counseling होगी उसमें 85% के लिए स्टेट का कंडिडेट ही उन सीटू के लिए स्टेट वाइज इलिजिबल होगा UP की जो 85% सीट है उनमें UP का डोमिसाइल कंडिडेट जो वहाँ की इलिजिबली रखता है वही कंडिडेट उसके लिए इलिजिबल रहेगा इसलिए किसी भी कंडिडेट को कोई नुकसान नहीं है ये नुकसान नहीं है क्योंकि काफी सारे जो स्टेट जिनकी कटोप कम जाती है वो स्टूडेट डर रहे हैं कि क्या Common Counseling होगी तो हमारी भी सब के इकोल जाएगी कटोप ऐसान नहीं है ये सारा 85% स्टेट के इसाब से ही होगा तो आपको किसी भी स्टूडेट को डरने की इसमें आवशिकता नहीं है अभी इसमें फाइदा क्या-क्या होगा ये मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ अगर Common Counseling होती है इस्टेट द्वारा Counseling नहीं करवाई जाती है एक ही Counseling होती है Common Counseling MCC अगर करवाती है Counseling तो एक ही बार Registration करना होगा अभी जो फिलाल Registration है वो अलग-अलग Registration करना पढ़ रहा है जैसे की MCC का Registration अलग होता है स्टेट की जो Counseling होती है उसका Registration अलग होता है इसके अलवा जो बाकी FMC के लिए MCC की वेब साइट भी Registration होता है IPU का इनका सब का स्टेट का अलग-अलग Registration होता है लेकिन जब एक यह कोमर Counseling होगी तो एक ही Registration होगा स्टेट को इसमें क्या फाइदा होगा एक ही बार Registration करना पड़ेगा हर एक बार स्टेट की Counseling के लिए Registration नहीं करना है तो यह सबसे बड़ा फाइदा है कि स्टेट को एक ही Registration करना है जिस परकार से NEET में फाइदा हुआ है 2016 से पहले NEET नहीं हुआ करती थी उसके पहले काफी एक्जाम हुआ कर दे थे स्टेट को काफी ध्यान रखना पड़ता था माहस्ट्र का अलग से एक्जाम होता था करनाटका का अलग से एक्जाम होता था तो यह स्टेट के एक्जाम अलग से होते थे उनको स्टेट के एक्जाम देनी लेकिन अभी egy common ही एक्जाम है नी एकी फोरूम अपलाई करना होता है इसी प्रकार से कोमन काउंसलिंग के लिए आपको एक ही रेजिस्टेशन करना होगा यह नहीं देखना है कि अभी करनाटका के फोर्म स्टार्ट होगे अभी माराश्टर के होगे हैं कहां अपलाई करना है किसी का फोर्म छूट भी जाता है तो इसमें यह सारी स्टूडेंट की समस्या यहां पर हल हो जाएगी सिरफ एक ही रेजिस्टेशन करना होगा MCC के लिए भी वही होगा स्टेट के लिए भी वही होगा इसके बाद में एक ही रेजिस्टेशन फीस डिपोजिट करनी होगी क्योंकि जब registration एक ही करना है तो registration fees भी एक ही deposit करनी है क्योंकि student को registration fees mcc के लिए अलग करनी है करने पड़ती है अभी फिलाल इसके अलावा state में जो private में admission ले रहे है open quota के तहट वो तो 3-4-4 state में registration करवाते हैं fees deposit करते हैं तो यह problem खतम हो जाएगी यह एक सबसे बड़ा फाइदा होगा student को कि उनको registration fees भी एक ही देनी पड़ेगी अब सबसे बड़ा जो फाइदा है वो है एक ही बार security money deposit करनी होगी अभी देखो state की security money अलग होती है deposit वो 2,00,00 रुपे अलग होती है mcc की 2,00,00 रुपे होती है तो यह अगर कोई student open seat पर admission लेना चारा है प्राइवेट कोलेज में admission लेना चारा है तो उसके कितनी सारी तो security deposit होती है अगर वो 5 जगए apply करता है तो 10,00,00 रुपे तो उसके security के deposit हो जाते हैं तो हर एक student फिर apply नहीं कर सकता है उस seat के लिए हर जगए apply नहीं कर सकता है वो क्योंकि security money इतनी ज़्यादा है कि वो हर जगए नहीं pay कर सकता है तो यह सबसे बड़ा एक फाइदा हो गया security money का इतना बड़ा फाइदा हो गया कि student को एक ही security money deposit करनी होगी इसके बाद में यह online counseling होगी offline counseling के लिए student को काफी फ्रेशानिया जेलनी पड़ती है जैसे कि मालोग जो student है government में mbbs में admission लेना चाहता है उसके लिए तो दो ही जगए counseling करनी है mccc की counseling करनी है और state की लेकिन जो open quota के लिए counseling करवा रहे है student उनको 4-5 जगए जगए ज़रना पड़ता है और उस जगए offline counseling भी होती है मोप अप राउंड की अन्य राउंड की भी होती है जैसे राजस्तान में second round से ही offline counseling स्टार्ट हो जाती है seven eight days यानि की seven days eight days के अंदर-अंदर वो counseling चलती है काफी समय लगता है तो student का ये समय बच जाएगा इस जमेले से student बच जाएगा और ये online counseling स्टार्ट हो जाने से student को काफी फाइदा होगा सबसे बड़ा फाइदा है documents verification के लिए student को individually नहीं जाना पड़ेगा जब उसको allotment यानि की college allot हो जाएगी तब ही वो college में जाके documents verify करवाएगा ये सबसे बड़ा फाइदा है क्योंकि किसी किसी state में पहले documents verification के लिए जाना होता है और documents verification के लिए जाने के लिए काफी expense भी होता है काभी परेशानी भी होती है इसके बाद एक जो सबसे बड़ा दोसरा जो next फाइदा है वो है कि एक student एकी seat hold कर पाएगा जैसे कि माल लो all India का first round हो रहा है तो student ने all India के first round में भी seat ले ली state का first round हो रहा है तो वो state के first round में भी seat अलोट कर वा ली तो एकी student दो जगे seat hold पर है वो एक जगे एकी student दो जगे seat लेकिन जब MCC की counselling होगी एकी platform पर counselling होगी तो या तो वो 85% के लिए उसको seat अलोट होगी या 15% कोटा के तायत उसको seat अलोट होगी जैसे डियू में और जिखमर में होती है तो एकी student एकी seat hold कर पाएगा एकी seat अलोट करवा पाएगा इससे काफी ज़्यादा फाइदा होगा जो lower merit के candidates हैं उनको काफी फाइदा होगा काफी डाउन तक जाएगी इसके बाद में जो security money है फॉर्फिट हो जाती है जैसे माल लोग किसी student में में security deposit करवाई second round में उसको seat अची नहीं मिली उसकी security money फॉर्फिट होगी जैसे private के लिए 2,00,000 रुपए का बहुत बड़ा नुकसान होता है जिसके बाद किसी ने state में round छोड़ा है तो उसकी state की security money फॉर्फिट होगी तो ये सबसे बड़ा नुकसान होता है student को तो अगर एक ही platform पर होगा तो उसमें security money उसको फॉर्फिट होने के chances बहुत कम है उसी condition में उसकी फॉर्फिट होगी जब वो seat छोड़ेगा next round में participant करेगा इसके बाद में जो और बड़ा फाइदा है वो ये है कि counselling के बाद कोई seat vacant नहीं रहेगी अभी काफी सारी seat इस्टेट की भी vacant रहते हैं स्टेट counselling के बाद में MCC की भी रहते हैं इसकी जो possibility है वो बिलकुल कम हो जाती है ये जो seat vacant रहने की जो possibility है ये बिलकुल कम हो जाएगी इसमें एक ही platform पर आपको focus करना है अभी आपको ये देखना है अभी तो जो फिलाल counselling चल रही है उसमें state की कब होगी All India का round कब होगा सभी में तो इसमें आपको एक ही platform पर focus करना है जो common counselling होगी उसी पर इसके बाद में अगर इसमें आपका admission नहीं हो रहा है सबसे बड़ी problem student को क्या आती है कि इसमें जो MBBS, BDS की counselling चल रही होती है इसी के दोरान ही जो other courses है जैसे BSE nursing हो गया इसके लावा veterinary हो गया, I use हो गया इसके counselling भी start हो जाती है तो student ये judge नहीं कर पाता कि मेरे को MBBS में seat मिल सकती है या फिर मेरे को I use में लेना है या veterinary लेकिन अगर common counselling होगी तो उसके एक या दो round बाद ही student को मालुम चल जाता है कि मेरे को seat कहां मिलने वाली है क्योंकि अभी confused होता है student को कि उसके state में भी seat मिल सकती है इसलिए वो other courses में इतना risk नहीं ले सकता है तो ये हैं फाइदे इसके ये हैं इसके benefit student को कोई risk लेने की जड़त नहीं है अभी student को काफी बड़ा risk लेना पड़ता है अगर ओल इंडिया की second round में नहीं लिया admission तो क्या पता state के mop up में मिलेगा नहीं मिलेगा ओल इंडिया के mop up में मिलेगा नहीं मिलेगा तो इस परकार की risk है उसके साथ तो ये जो common counseling होगी इसमें किसी परकार की कोई risk नहीं है तो देखो ये तो हैं इसके फाइदे, नुकसान मेरे को इसमें कोई नहीं लग रहा है अगर ये सही तरीके से implement की जाए तो हर एक state का eligibility criteria है वो follow किया जाए, हर एक state का जो domicile criteria है वो follow किया जाए, state की condition follow की जाए तो इसमें किसी प्रकार की कोई problem नहीं है, बस ये किये है कि student को carefully fully ये counselling करवानी है, तो ये मैं सोच रहा हूँ कि अगर ये होता है, ऐसा state NMC दोवारा उठाया जाता है, तो student के हित के लिए ये बहुत ही ज्यादा लाबदाइक है, बाकी, देखो मैं आपको बता दू, हर एक counselor का, हर एक student का, हर एक parents का, सोचने का जो दाइरा होता है, वो अ प्रकार का कोई loss ना हो, उसको परेशानी ना हो, उसको जो वो desired college चाता है, वो college उसको मिल जाए, इससे एक ये फाइदा होगा common counseling से, कि जो बाद में जैसे मोप अगरा में student को अच्छी seat मिल जाती है, तो second round में मिली हुई seat वारे student सोचते हैं कि कास में मोप अप में मोप तक risk ले लेता, लेकिन सारे student तो मोप अप तक risk ले नहीं सकते हैं, क्या मेरे को अगर मैं state में admission ले लेता, risk ले लेता, तो मेरे को state की अच्छी seat मिल जाती, मेरे और उस candidate की mark सहे में, लेकिन state में उसको अच्छी seat मिल गी है, मैं all India के second round में एक seat जो है, दूर की seat, दूर state की seat ले नहीं रहेगा, क्योंकि common counselling से आपको एक अच्छी seat मिलने की possibility बनती है, तो ये मेरा सोच है, इससे student को लाब ही होगा, कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि इससे दोड़ भाग नहीं होगी, और पैसे की बरबादी नहीं होगी, आपको एक ही जगे focus करना है, बाकी अगर य state की जो eligibility criteria है, वो implement करने पड़ेंगे, तो ये हो सकता है, इस साल ना हो, अगली साल हो, लेकिन ये जैसे भी होगा, और इसकी rules जैसे भी आएंगे, हम आपको inform कर देंगे, मिलेंगे नई updates के साथ में, नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाते जाते आपक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब आवस्य करें, क्योंकि इस प्रकार की information हम लेके आते रहते हैं, मिलेंगे नई updates के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए, जैए!